नमस्कार मैं सुनिल वर्मा आपका स्वागत करता हूं रिजल्ट मित्रा के प्लैटफॉर्म पर आप सभी को गुद इवनिंग आप सभी का स्वागत है एक नए सेशन में एक नए विश्य के अभ्यास में मैंने अभी तक इस प्लेटफॉर्म पर जोग्रॉफी का सेग्मेंट कंप्लीट किया था और जब मैं जोग्रॉफी आपको पढ़ा रहा था तो आपका बार बार एक ही मैसेज आ रहा था कि सर भूगोल का जो डर है वो खतम हो चुका है आप मेंसे बहुत से ऐसे बच्चे थे जिने जोग्रॉफी समझ में नहीं आती थी लेकिन आज वह जोग्रॉफी के मास्टर बन चुके हैं तो जब आप मुझे इस प्रकार के मैसेज भेज रहे थे, कि सर हमारा जोगरोफी इजी हो गया, आसान हो गया, अब हमें खोव उसमें इंट्रेस्ट आता है, हम वहां से आने वाले सभी प्रश्णों को सॉल्व कर देते हैं, तो मेरे उपर एक अन्य था दबाव बढ़ रहा अधरवाईज इसका पूरा जो नाम है, वह है Constitution and quality, अर्था समिधान एवं राजविवस था, तो मेरे सामने चैलेंज ये था, कि आखिर आने वाले समय में, मुझे कौन सा perfection इस class में बनाना होगा, जिससे इन बच्चों का भरोसा में बनाए रख सको, क्योंकि सबसे बड़ी अच्छा होता है, बाकि सब जो है कि ऐसे ही होता है, इसलिए आप हमारा कोर्स लीचे ऐसा बहुत से कोचिंग संस्थान आपको बोल रहे थे, मैंने आपको उस समय भी भरोसा दिलाया था, और अब मैं फिर से आपको भरोसा दिलाने जा रहा हूं, यह जो सफर हम लोग सुर जा रहा हूं, और अब आपको डिसाइड करना है कि क्या इस बिसे का जो कॉंसेप्ट है, यहां कई जितनी भी टॉपिक है, उनके कॉंसेप्ट की जो किलिरिटी है, जो आपके दिमाग में डाइमेंशन उभर कर आते हैं, क्या वो सांदार है की नहीं, और इसका एक ही पैमा रहे हैं, यह बिना बाधा कि हम लोग कंप्लीट कर सकें, एक बार मुझे बता दीजिए, आवाज जा रही है, प्लीज बता दीजिए, सब के लिए है, सब के लिए है, सब के लिए है, सब के लिए है, ओके, ठीक है, तो एक बार सेशन को सब लोग लाइक और सेयर कर लिजे, ताकि अधिक से अधिक की student तक ये class पहुंच सके क्योंकि हम लोग जो सफ़र सुरू करने जा रहे हैं इसमें हमारा प्रयासी होगा कि हम इस विसे को इतने सांदार तरीके से discuss करें कि इस विसे की class जब भी आप YouTube पर देखें किसी भी online paid course को देखें या फिर offline class जो सबसे महंगी classes हैं उनके student से आप बात करें तो एक ही उत्तर होना चाहिए कि आपने जो पढ़ा है उससे बहतर कुछ भी नहीं हो सकता आपकी समझ सबसे बहतर होने चाहिए चलिए हम अपने discussion को प्रारम करते हैं जैसा कि मैंने आपसे कल भी request किया था कि इस class में सभी चीजे मैं लिखकर पढ़ाऊँगा ठीक उसी तरह से जैसा कि आप offline में पढ़ते हैं जहां पर मुझे लिखवाने की जरूरत होगी मैं ऐसे बोलूँगा आपसे कहूँगा कि लि उखेंगे कि आखे इन दो सब्दों के अर्थ क्या है लेकिन इन सब्दों के अर्थ को समझने से पहले हमें यह समझना होगा कि यह जो बिशय है जिसको हम discuss करने जा रहे हैं इसका importance क्या है और importance को हम प्लिम्स के पॉंट ऑब युसे देखते हैं मेंस के पॉंट बिश से दे और उसके बार मैं इन दोनों सब्दों को सब जाते हुए इस टॉपिक को स्टार्ट कर दूँगा ठीक है तो चलिए सबसे पहले हम जो हमारा discussion है इसको हम कुछ भागों में डिवाइड कर लेते हैं सबसे पहले हम यह देखते हैं कि यह जो सब एक हम discipline एक सब्जेक्ट जो इस टार्ट कर रहे हैं जिसका हिंदी में हैं जिसे हम नाम देते हैं समिधान एवं राजवियोस्ता इंगलिस में constitution and quality इसका importance अर्थात महत्यों क्या है और महत्यों को भी हम दो हिश्चों में बाढ़ लेते हैं पहला है प्रारंभिक परिक्षा के इस तरह पर हम देख लेते हैं नोट करते चलिएगा और उसके बाद मुख्य परिश्य फिर अगला हमारा जो discussion होगा उसमें हमें बात करना है स्रिलेवस के विश्य में अर्थात पाठिकरम के विश्य में ठीक है तो हम देखेंगे हमारा जो पाठिकरम है स्रिलेवस है वह क्या है और इहां जो पाठिकरम है इसको भी हम दो हिस्सों में देखेंगे प्रारंभिक परिक्षा का जो पार्टिकरम है उसमें क्या मेंसन है जो मुख्य परिक्षा का हमारा पार्टिकरम है या सलेवस है उसमें क्या-क्या सब्द लिखा हुआ है क्योंकि ऐसा नहीं है कि यह जो विश्य है आप जिसको देख रहे हैं आप में से अधिकांस लोगों ने इस पेच को देखा होगा तो उनको लग्या होगा च्छा-च्छा एम लच्मी कांथ पढ़ना है आगे मैं सभी चीज़े आपको बताऊंगा यह जो किताब है यह तो हमें पढ़ना ही है लेकिन अगर हम इस विशर में अपने आपको मास्टर बनाना चाहते हैं मास्टर का मतलब यह है कि य देखेंगे सोर्स अर्था हमारे सुरोत क्या होंगे पढ़ाई के पा क्या आपको सिर्फ क्लास करना है क्या आपको नोर्स बनाना है क्या आपको किताब लेना है क्या आपको NCIT पढ़नी है फिर हम देखेंगे कि आखेर जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों की प्रकरती क्य करना है ताकि हम समझ जाएं कि आखे इस पर हम जितनी एनर्जी लगा रहें उसका आउटपुट हमें किस तरह से बहतर मिल सकता है और कैसे सबसे जादा हम जो है कि प्रोड़क्टिव तरीके से इस सब्जेक को कम्प्लेट करें ठीक है और इसके बाद हम क्या करेंगे अपना यह जो शिर्सक है इस सिर्सक को हम डिसकस करते हुए अपने शिलेबश को प्रारम कर देंगे ठीक है अर्थात अपने पाठिकरम को हम आज से ही पढ़ना चालू करेंगे तो यहां तक हमारी जर्नी होने वाली है और आज ही हम पूरा जो है कि पढ़ाना आपको चालू चालो करें तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंपोर्टन के तो यहाँ से आने वाले अगर प्रश्लों की के पृक्ष्वेंसी को हम देखें एक साल नहीं पिछले 10-12 बारे बोज़ों के फिरिक्वेंसी देखें तो यहां से लगबग हर साल आपको 15 से 16 को सन देखने को मिलेंगे इसका मतलब है कि यह यूपी ऐसी सी के प्रारंभिक प्रिक्षा के पॉइंट अब उससे सबसे महतपूर विश्चे के रूप में जाना जाता है अब आप कहेंगे कि नहीं सर इससे ज्यादा भी को सन किसी विश्चे से किसी बर्स आये हैं जैसे एकॉनमी में आप देखेंगे कई बार एकॉनमी से 22 को सन आये हैं ठीक है किसी साल देखेंगे तो इन्वार्मेंट से आपको 22 से 23 को सन मिलेंगे वह यह बर्स किसी भी विश्चे से जादा आ जाए उससे हमें मतलब नहीं है एवरेज अगर हम सबी लोग उसका सही उत्तर देते हैं, जो मिश्टेक होता है वह मिश्टेक हमें देखने को मिलता है 5-6 प्रिष्टों है लेकिन मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, मैं आपसे वादा करता हूँ, कि आप अगर इस पूरेश सफर को इमानदारी से करेंगे, जैसे जैसे जो चीजे मैं बताऊंगा, आप उसको मानते चलेंगे, तो आप देखेगा आपका जो सफर है, वो इतना सांदार होगा, कि पंद और आप हर जगे क्या करते हैं, आज पॉलिटिक्स देखते हैं, तो इस विसे को बस मुझे दिसा देनी है, बाकी इसकी प्रवर्ति, इसके जितने भी कंपोनेंट्स हैं, सब चीज आपके अंदर हैं, बस मैं बताऊंगा, कि आप मूल रूप से कितना इस विसे से जुड़ कुछ भी निर्णे आया, उस पर आपका ओपिनियन कुछ भी हो सकता है, आप कह सकते हैं, यह तो ऐसे ही हैं, अरे सुप्रीम कोट हैं, उन्होंने दे दिया होगा इस्टेटमेंट, कुछ भी बोल दिया है, लेकिन बाग्द में देखना फैसला बदल जाएगा, तो अभी आ पता चलता कि भी या, राजनीती के बहुत बड़े ग्याता हैं, तो आज आपकी बास सुनने वाले दस लोग हैं, तो हो सकता है उसमें से दो लोग जो ठीक से पॉलिटिक्स को समझते हों, कॉंसिट्यूशन को समझते हों, वो आपसे कहेंगे अतार्किक बेक्ति हैं, कुछ इतना नहीं है, बस इस विसे में रुची थोड़ी सी जादा हो गई है, हम इस विसे को बड़े गहराई से मन से पड़ बैटे हैं, क्योंकि इसमें एक सब्द है Constitution, और मुझे जिस छित्र में जाना है, किस छित्र में जाना है आपको, अधिकारी बनना है, जिला चलाना है, राज्य चलाना है, देश चलाना है, तो आपके पास जिस चीज के सबसे बैतर जानकारी होनी चाहिए, वह है Constitution, वह है पॉलिटी, और अभी में जब पॉलिटी को डिफाइन कर दोंगा, तो यह बात और आपको किलियर हो जाएगी, कि हमें देश को चलाने के लिए किसकी जा करना वाला हूं, थोड़ा सा आगे बढ़ते रहें, देखते रहें, आपने मुझे से कहा था न, स्टार्टिंग में बताया, किस जो ग्रॉप ही ऐसे पढ़ा है, मचा आ गया, पॉलिटी पढ़ा पाऊगे ऐसे, हमने कहा कोसिस करेंगे, और देखते हैं कितना सफल हो पाते हैं, चुँकि हम कुछ भी बोलने हैं, फैसला तो आपको करना है, और आप ही सब के, आप क्या हैं, जज हैं, और जज हमारा यहां पर पूरा जो प्रयास है, वह कितना मेहनत भरा है, कितनी समझ किलियर कर पाते ही, ये तो क्लास के अंत्रत में आपको पता चलेगा, तो कुल शब्सकारमबिक प्रिक्ष्या को क्रैक करना है, तो हमें इस टाईटल वाला जो यह हमारा टॉपिक है, जो सेगमेंट है, इसपर हमारी पकड मजबूत होने चाहिए, क्योंकि सभी लोग 10-11 प्रश्नों तो सही करते हैं, तो हमें पहला एप प्रोच हमारा यहोगा प्रश् पांच कुस्टन की अगर हमने लीड ले ली तो अपने आप हमारे सफल होने की जो पॉसिबिल्टी यो बढ़ जाएगी फिर अगर हम इसी चीज को मुख्य परिक्षा के पॉइंट अब उसे देखें तो मुख्य परिक्षा में यहां से जो कुस्टन आते हैं वो देखेंगे तो हर साल अभी मैं बताऊंगा मुख्य परिक्षा के प्रश्ण कैसे आते हैं तो मुख्य परिक्षा में भी अगर इस विसे के इंपोर्टेंट को देखें तो 120 से लेकर 130 नंबर के क्वस्टन आपको देखने को मिलेंगा तो मुख्य परिक्षा के पॉइंट अब उसे भी इस टेटजी वाले प्लेलिस्ट में उपलब्द है टेलीग्राम पर डेली डाला जाता रहता उसको देख लीजेगा ठीक है तो यह मुख्य परिक्षा में भी हमें 100 जो है कि 20 से 130 नंबर का क्वस्टन यहां से हमें मिलता है अब हम आ जाते हैं अपने श्रिलेवस पर और हम देखते हैं कि हमारा जो पाठिकरम है वह क्या है सिलेवस क्या ठीक है नोट करते चलिएगा नोट नहीं करेंगे तो सब मेहनत में पानी फिट जाएगा तो सिलेवस को हम लोग दो हिस्टों बाड़ लेते हैं जैसा कि हमने का प्रारंभिक परिक्षा में इस विश्य को लेक है तो यहां पर भी इस विश्य को लेकर भी UPSC ने यह अप्रोच रपनाया है बहुत कुछ बहुत कम लिखा है लेकिन वह पूछते आपसे बहुत जादा है क्या लिखा इन्होंने जो प्रारंभिक परिक्षा में इन्होंने सब्द दी है वह क्या है पहला है हमारा सम्मिध सेग्मेंट से जिस विश्य पर प्रारंभिक प्रिक्षा में आपसे प्रश्ण पूछा जाएगा उसमें पहला जो सब्द इन्होंने दिया है वह सम्मिधान दूसरा है राजनीतिक परणाली राजनीतिक परणाली नोड करते चलिएगा सिलेबस सिली समझ लिजे ताकि आप अपनी मेहनत को दिसा दे सकें जब तक आपको यह नहीं पता होगा सिलेबस क्या है तब तक आप सही से अपने समय को यूटलाइज नहीं कर पाएंगे आप फोकस नहीं कर पाएंगे आपको क्या पढ़ना है सब्द है वह है पंचायती राच वह है पंचायती राच जो चौथा सब्द इन्हों ने दिया है वह है लोक निती पब्लिक पॉल्सी लोक निती और जो पांच्वा सब्द इन्हों ने दिया है वह है अधिकार संबंधी मुद्दे अधिकार संबंधी मुद्दे तो इतना इनों ने दिया है लेकिन पूछते क्या हैं वो सब कुछ पूछ लेते हैं अगर आप इन सब्दों के आधार पर सिर्फ तयारी करें और अगर आपको इसका बिस्तार ना पता हो आपको इनका ब्यापक अर्थ ना पता हो आपको इज्जक्ट ये ना पता हो कि हम बात करते हूं तुम्हें क्या-क्या सामिल हो जाएगा और अधिकार संबंदी मुद्वे में क्या हमारे यहां पर सिर्फ फंडामेंटर के राइट की बात की गई है मैं ऐसे सब्दों का प्रियोग नहीं करूंगा जिनको मैंने अभी आपको समझाय नहीं है जैसे मैं अभी किताब है संब्धान वह पूरी लक्षमी कांत आपको पढ़नी है ठीक है दूसरी चीश यहां पर आपको संब्धान से आगे बढ़कर आपको पॉलिटी भी पढ़ना है तो संब्धान को इंग्लिश में बोलते हैं Constitution और यह जो आप प्रश्ण देखेंगे तो आपको पता इसी लिए मैं कहा रहा हम आगे चलकर मैं समयधान ओर पॉलिटी को ज्यादा डेफाइन करूंगा बहुत अच्छे से डिफाइन करूंगा तो हमने कहा कि समयधान और पॉलिटी सब कुछ पढ़ना है इसका मतलब है कि इन्होंने भले ही यह सब्द दे रखे हों लेकिन हमार क्योंकि जो प्रश्ण पूछे जाएंगे चाहें प्रारंबिक परिश्या में हो या मुख्य परिश्या में हो वह समिधान से लेकर पूरा उससे बाहर का जो ब्योंड है उससे भी पूछा जाएगा इसी तरह से अगर हम मुख्य परिश्या में देखें कि हमसे मुख्य परिश था राशन भीवज था ठीक है सम्यधान सम्यधान टीक राज भी व्यूज था राज भीवज था राज भी व्यूज था ठीक है और लोक नीटी पबलिक वॉल से लोग नीटी यह इन्हों और इनहों उने क्या किया इसका टाइटल लिया एक है मोग कि परिश्चा में GPS पर सेग्सेंट जब आप देखेंगे तो उसका सिरसक आया है प्रारंभिक परिशा का सिरसक प्रारंभीक सब्काहर Alfama जो पॉल्टी वाला सेग्मेंट उसका सीड सक इस तो आपके सामने यह पूरा syllabus खुल कर आजाता है कि पॉल्टी में हमें क्या-क्या पढ़ना है तो देखे सासन बेवस्ता सम्विधान सासन पढ़ना ली समाचिक न्याय और अंतरराष्टी संब्ध यह जीएस पेपर सेकेंड का पूरा आपका syllabus है तो हमें यहां पर जो discussion करना ह है वो सिर्फ इतना करना है पूरा जीएस पेपर सेकेंड तो हम पढ़ नहीं रहे हम तो पॉल्टी और Constitution वाला segment पढ़ रहा है तो यहां तर अब इसी चीज़ को यहां पर देखेंगे तो इसी चीज़ को यहां पर बताया गया है कि भारती चंविधान उसका इतिहासिक आधार क्या है किया है उसका विकास कैसे हुआ उसकी संसोधन कैसे होते हैं महत्पूर पराफधान क्या है बुन्यादी सहराचण क्या राज colored तथा उसके उत्तरदाई्तों की बात की गई है संग्य धाचे से संबंदित बिशे यह चुनोतियां बताई गई है एक चीछ ध्यान दीजिएगा मैं जो पढ़ रहा हूं क्योंकि मैं अभी एक आपसे प्रश्ण पूछने वाला हूं ठीक है इस्थानी इस तर पर सक्तियों और फाइनेंस का हस्तानांतरण कैसे होता ह है इसे कौन ओन सी चुनोतियां आ रही है विभिन घटकों के विसप्तियों का प्रथक्र्ण शमश्यय यों समाधान तंत्र की बात की गई है भारति संब्धानिक योजनां की अन्य देशों के साथ तुलना की बात की गई है, संसत और राजविधाईका की बात की गई है, कारेपालिका और न्यायपालिका की बात की गई है, जन परतिनीदित अधिनियम की बात की गई है, बिभिन शम्मेधानिक पदों पर न्यूक्ति और उनके सम्मेधानिक निकायों क सक्तियों पर बात की गई है बिधिक रेगुलेटरी और विभिन अर्ध नियाइक निकाय पर बात की गई है तो इस तरह से अगर देखें तो इतना इन्हों पूरे शिलेबस पर हमें क्या करना है अपना कमांड बनाना है अगर आप सिलेबस को समझ पाये होंगे तो इससे एक चीच के लिए हो गया कि यहां पर इन्हों को प्रारंभिक परजिशा हो यह मू के परिशा हो जो षबत लिए हैं उसके दायृषे भाहर जाकर भी इस्टडी करनी है अरफार हम जब लक्षमी कांत पढ़ेंगे तो सिर्फ लक्षमी कांत नहीं पढ़ेंगे बलकि हमारे चारोर चितनी घटनाय हो रही है जिसका संबंध हमारे संविधान से है जिसका संबंध हमारे सासन से है जिसका संबंध हमारे परसासन से है जिसका संबंध हमारे देश के नागरिकों से है उन सब मुद्दों को हमें यहां पर डिसकस करना होगा समझना होगा यही से मैं आपको बता दूँ कि यह जो आप प्लिम्स और मेंस का आपने स्लिवस देखा यहां से आने वाले अगर आप प्रश्णों को देखें तो आपको पता चलेगा 80 से लेकर 90 परतिसर जो प्रशन आते हैं चाहें इसमें प्लिम्स की प्रशन भी सामिल है और मेंस के भी प्रशन सामिल है उनकी जो प्रिकरती है वो यह है कि यह आप से आपकी जो समिधान की समझ जो समिधान की आप समझ बिक्सित करते हैं तो समिधान की समझ आपकी कितनी ब् ब्योहारिक आप जो है कि सम्मिधान की समझ रखते हैं इशी का यह परिक्षण करते हैं अब मैं बताऊंगा कि सम्मिधान की समझ होना और उसका ब्योहारिक ज्यान होना क्या क्या मतलब है इसको अगर मैं संछेप में आपको बताऊं तो हमारे यहां पर हमारा जो देश है इस उसमें समय पर चुनाओं होंगे चुने हुए जो प्रतिनिधी है वह हमारे लिए कानून बनाएंगे वह हम उनको चुनकर भेज रहें वह मुख्यमंत्री बनेंगे परधान मंत्री बनेंगे लेकिन हमेशा जनहित में काम करेंगे अब वहारी प्रश्ण यह है कि क्या वह ऐसा करते हैं क्या वो जितनी कानून बनाते हैं क्या हम सभी कानूनों से खुस होते हैं क्या हमारा कभी उनके प्रति असंतोस नहीं होता और असंतोस होता है तो उसको हम कैसे कैसे बैक्त करते हैं किस तरह से हम हरताल करते हैं किस तरह से बिरूत परदर्शन करते हैं यह सभी चीजों को हमें क्या करना होता है देखना और समझना होता है इसका मतल मैंने यहां पर आपको जो समझाने का प्रयास किया कि आपको क्या करना है सम्विधान पर अपने समझ को बिक्सित करना है यहां पर ध्यान दिजेगा जो यह प्रशनों के नेचर और फिक्वेंसी को देख से नहीं पूछा जाता अर्था जिसको आप कहते हैं कि भया इस आर्टिकल में यह है इस भाग में यह है यहां पर यह लिखा हुआ है यह सब चीजे रटने की ज़रूरत नहीं है इसलिए रटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इनके लिए बहुत सिंपल सा मेकेनेजम यह है कि हम इनका ब्योहारिक ज्ञान समझ ले आपको मैं एक छोटा सा एक्जामपल देता हूँ हम सब लोगों ने कभी न कभी केमिस्ट्री पढ़ा होगा और केमिस्ट्री में इतने नाम आते थे कि यह वाला रसाइन इस काम आता है और इन रसाइनों के चक्कर में हमारे दिमाग का नाम रसाइन खराब हो जाता था घर वाले कहते थे कि चीनि लेकर आओ हम हम से झीरा मांगते थे हम कुछ और लेकर आ जाते थे क्योंकि दिमाग का रसाइन बदल चुका था लेकिन आपने देखा होगा कि जब वही चीजे आपको कुछ चीजों का प्रेक्टिकल करवा दिय अब आपने यह वाला chemical डाला अब इसके साथ यह वाला chemical डालाओ अब क्या प्रणाम पर आप्त होता है तो आप उसको जीवन भर आज तक आप नहीं बोले होंगे इस तरह के आपने practical किया हुआ क्यों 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 आपने करकर देखा ठीकिसे तरह से जो हमारा समिधान है इसको हमें रटने की जरूरत नहीं है तो आज के बाद अगर आपसे कोई कहता हो कि भाया समिधान है तो याद तो करना हुआ समझ जाएगा उसको समिधान पढ़ने या पढ़ाने का जो experience है वह बहुत अच्छा नहीं ह अदरवाज ही याद करने वाली चीजी नहीं है चुकि मैंने आपको starting में कहा यह जो बिस्ते हम पढ़ने जा रहे हैं यह तो आपके खून में है यह तो हमारी रगों में दोड़ता है तो जो चीज हमारी रगों में दोड़ रही है क्या उसको हमें याद करने की जरूरत है नहीं हमारा बस observation हमको करने की जरूरत आखिरी चीजे होती क्या है और समझेगा जब हम इस समझने का प्रयास करेंगे सरकार कैसे बनती है किसके क्या सकतिया है क्या दाइक तो है हमारे क्या करतब है सभी चीजों को समझने का प्रयास करेंगे इस प्रयास में अपने आप हमे नियम याद हो जाएंगे जैसे दो तरीके हैं हम क्या करें एक company बनाते हैं मालोग ठीक है एक company बने अब इस company को चलाने के लिए हम क्या करें hundred नियम बना और सभी को कह दें नियम रट कर आओ और सब लोग कल बता ओ यह हो सकता है और वहारिक लगे और किसी को याद ना हुआ लेकिन हम उनसे कहें कि देखो भाई हमें इन नियमों के थैत काम करना है ऐसा करो हम कार करते रहते और हम क्या करते हैं पहले पांच काम करते हैं पांच काम हमने कर लिए तो इसमें से पांच नियम हमने complete कर लिए अगली पांच काम करत प्रयास करेंगे, कि मुझे ये करना है ये नहीं करना है वह अब जो है कि जो रूल के जो टेबल है उसको नहीं देखेगा ठीक इसी तरह से जब हम समिधान समझने का प्रयास करेंगे तो अपने आप जितनी आर्टिकल है जो हमारे इंजाम के पॉंट अब्विस इंपॉटेंट है वह इतनी बा में देखेंगे और सभी चीजों को जब आप मेरे हिसाफ से देखने लगेंगे तो आप देखिएगा जो समिधान आज आपको आर्टिकल डराते हैं मुझे भी आर्टिकल याद नहीं करता हूं लेकिन आप देखिएगा सब आर्टिकल आपकी दिमाग में होंगे जैसे कि मै आपको इस सब्जेक्ट में इतना साउंड कर दें, इतना मजबूत कर दें, कि जब भी आज के बाद आप किसी से बोलें, कि भाया मैं इस बुंदे पर यह रा रखता हूं, तो वह लोग सभी लोग नत्मस्तक होकर कहें कि भाया कितना अच्छी बात करते हूं, क्योंकि आप व उनको जीने की जरूरत है, उनको देखने की जरूरत है, जैसे मैं आपसे कहूं, कि भाया ऐसा करना है कि आपको यह एक नक्सा दे दिया मैंने, आपको मैंने यह दिया एक जिले का नक्सा, और मैंने कहा इसको याद कर लो कौन सी चीज कहां पर है, आप क्या करोगे, एक दि पिनक्से से काम चलाते तो क्या, आपकभी इस जिले को याद कर पाते हैं, कोई सी चीच कहा है मैं कभी नहीं कर पाते हैं, अब आप घौमा है, क्या इस जिले को आपक भी बोल पाऊंगlaughter, ने, तस साल बाद भी कोई पूछे का भी इड़ी में वहां पर गया ता, आपको, यह समझना चालू कर देंगे तो इसके जो नियम है वो अपने आप आपकी दिमाग में आते चले जाएंगे और जब दिमाग में नियम आने लगे जब आपकी सोच संबेधानिक बनने लगे तो समझ जाएगा कि आप अच्छे अधिकारी बनने के लिए तयार हो गए हैं आप ब्यूरो क्रिशी में जाने के लिए तयार हो गए और यही वह सेग्मेंट है जो आपको यह तुरंत भरोसा दिलाएगा कि वास्तों में अधिकारी वाले गुर्ण तो हैं हमारे पास जैसे एक अधिकारी जब आप उसके सामने आंदोलन करने जाते हैं जब आप उसको अपन वह कभी भी किताब लेकर नहीं चलता है कि भया IPC CRPC ये को किताब को चले सब उसको ब्यवहारिक चीज़े तो यही चीज क्या होता है आपको यहां पर देखना है मैंने कहा कि हमें समिधान से आगे बढ़कर समिधान की समझ विक्सित करनी है और इसके ब्यवहारिक सद्यान देना है क्योंकि 80-90 प्त स्कॉप्शन इसी से आएंगे आटिकल से नहीं आएंगे इसार्टिकल में उससे जुड़े मुद्दध ही मुद्द यह है तो exam hall में नहीं बता पाओगे, आप ही बताओगे, इस चीज मैं prove करवाने वाला हूँ, बस थोड़ा सा आपको समय देना होगा, ठीक है, अब हम आ जाते हैं कि हमें source क्या-क्या यूच करने होंगे, तो देखो, source की भी समय, मैं पहली, मैं बार-बार आपसे कहता है रहा हूँ कि source में हमें जादा चीजों को हमें एकठा नहीं करना है, हमें यहाँ पर source की रूप में सबसे पहली जो हमारी priority रहेगी, वह होगी हमें class करना है, और class में जो चीजे मैं आपको बता रहा हूँ, उसको आपका self-notes बनाना है, जैसे मैंने ये चीजे बताई, जो चीजे मैं लिखते चलना हूँ, आपको self-notes बनाना है, इसके बार आपको जो काम करना है, वो है कि NCRT आप पढ़ना चालू कर दीजे, क्योंकि मैं बार बार सम्मिधान के जो प्रावधान है, उनको NCRT से connect करूँगा, क्योंकि मेश के 60-70% को सन आपको NCRT से बनते हुए दिखेंगे तो NCRT आप पढ़ना चालू कर सकते हैं, मैंने इसी platform पर बहुत से NCRT पॉलिटी के बढ़ाई है, आप class 6 से NCRT पढ़ना चालू कर सकते हैं, आपकी समझ बहुत बहुत बहतर है, तो class 11 के NCRT आप पढ़ लिजेगा, 12 के NCRT पढ़ लिजेगा, उसके बाद आपको लक्षम लक्षमी कांत आप ले लेंगे, और यह class जब कुछ complete हो जाएगी, तब आप लक्षमी कांत पढ़ेगा, आज पढ़ेंगे, समय जादा लगेगा, class को कुछ दिन करने के बाद जब पढ़ेंगे, तो अपने आप देखिएगा, जो चीजे वहाँ पर आपको थोड़ा सा भा condition थी न, कि 4-5 question गलत जो जिन लोगों के हो जाते हैं, आपके नहीं होंगे, आप इस पर आ चुके हो, बस यहां तक आपको पहुंचना है, और यह होगा, ठीक है, यहां तक clear हो गया, यहां तक clear हो गया, अब मैंने कहा कि questions की nature पर, चलो, question पर हम बाद में बात कर लेंगे, कि ओधर हम topic start करते हैं, clear हुआ, यहां तक clear है, यहां तक clear, यहां तक clear, गया अचर्ट के लिए, इसको लाइक और, शुर नहीं करेए, ठीक है, ठीक है कि चले अब क्या करते हैं इन दो सब्दों को समझनाии sytar करते हैं हमने कहा हमारा जो जरनी होगा वह in दो सब्दों से होग तो हमें जो सब्द समझने हैं हम अब a topic क्योंकि ढ़ी ऑड़ी बातों से कुछ होने वाला नहीं आज मैं आफ को कहतू मैं ऐसा करूंगा हमें ऐसा करोंगा और अंत में आप जिगए तो कुछ हुआ ही नहीं तो आपका भरम तूट जाएगा इसलिए हमें क्या करना है हमें सांदार तरीके से इस पर अपनी कमाड़ तो पहला जो सब्द है जो हमारी टॉपिक वह हमें डिसकस करना है यह जो सब्जेक्ट का टाइटल है समिधान एवं राजब्योस्त इसी को इंग्लिस में भी मैं लिख दे रहा हूं कॉन्सिट्यूशन को पॉलिटी तो हमारा जो सेग्मेंट है वह है पॉलिटी एक करके दोनों सब्दों का अर्थ समझते ठीक है तो सब्से पहले हम जो सब्दों डिसकस करने जा रहे हैं वह कॉन्सिट्यूशन क्योंकि अभी हमारी जो पूरी जर्णी है लगभव देढ़ महिने हम लोग इसी विसे को पढ़ने वाले हैं पतलत ऐसा नहीं कि और विसे नहीं पढ़ेंगे लेकिन हां हम लोग डेली इस क्लास को करने वाले हैं तो इसके लिए जरूरी है कि हम इस सब्द को और इस सब्द को अच्छे से समझ जाएं ताकि हमें पता हो कि आगे हम क्या-क डिसकस करने वाले तो पहला जो सब्द है वह है Constitution इसको हिंदी में हम लोगों ने कहा यह संभीधा तो यहीं पर हम नोट कर लेते हैं अब देखेंगे तो बहुत मोटी किताब है मैं तो देखके उसे डड़ जाता हूं इतनी पेजस की वह किताब है लेकिन आपके पास जो पॉल्टी और कॉंसिट्यूशन का नोर्स होना चाहिए वह मैक्सिमम् 1.500 से लेकर 180 पेज का होना चाहिए अगर आपकी ठीक है तो इससे ज्यादा पेज नहीं लगेंगे और पूरे सम्मिधान को समझने से पहले आप थोड़ा से इस बिसे को जितना आप ब्योगारिक बनाएंगे उतना ही अच्छा है हमने और आपने क्या किया एक कंपनी फॉर्म किया कंपनी बनाया अभी जो कंपनी है यह कैसे चलेगी इसके लिए हमें कुछ नियम बनाने पड़ेंगे और नियमों को हम क्या करेंगे सब को बता देंगे कि भाई देखो यह नियम है नियम क्या होंगे कि किसके क्या अधिकार है कौन टॉप लेबल पर मेनेजमेंट करेगा कौन छोटे लेबल पर मेनेजमेंट को देखेगा कौन पैसे का लेंदेन करेगा कौन मार्केटिंग का क करेगा कौन जो है कि लोगों से बात करेगा प्रोडक्ट की क्joy क्या होने चींट बगेरा वगेरा इस सब आपने क्या कर दिया निлом बना दिया तो जब आपने FP बनाए है और इसी निम के अनुसार जब आपकी company चलेगी तो आपको क्या होगा जो आप करना चाते थे वो कर ले जाएंगे ठीक इसी तरह से अब हम company की जगे हम बात कर लेते हैं देश की विश्वे में इसी तरह से यह माल लेते हैं यह कोई देश है कोई country है हना तो जो भी देश या country होगा उसको चलाने के के हमें एक supreme law बनाना होगा एक supreme law बनाना होगा तो जो सम्मिधान होता है वो supreme law of land होता है इसका क्या मतलब हुआ किसी देश को चलाने के लिए किसी देश को नोट करते चले किसी देश को चलाने के लिए जो सर्वोच बिधी होती है उसी को हम सम्विधान कहते हैं जैसे हमारा देश है तो हमारा देश कैसे चलेगा क्या मेरे हिसाब से चलेगा क्या मानि परधान मंत्री जी के हिसाब से चलेगा क्या राहुल गांधी जी के हिसाब से चलेगा, क्या जो है कि मम्ता बनेर जी के हिसाब से चलेगा, या फिर वह किसी किताब के माध्यम से किसी नियम के आधार पर चलेगा, तो आप कहेंगे कि नहीं सर, किसी की नहीं चलेगी, क्योंकि कोई भी ब्यक्ति कभी भी तानासा हो सक बैक्ति का साफन नहीं करके लिए उसका मतलब है कि सवर्वच बीदि बनाइगे से मतलब यहां पर नहीं होगी इससे ऊपर कोई डूसरी बिदी नहीं हो किसे ओवपर कोई अन्य बिदी नहीं हो कि इस सर्वच बिधी है तो जो हम सर्वच बिधी बनाते हैं इशी को बोलते हैं समिधा इसका मतलब अगर मैं इस चीज को और explain करूं तो जो समिधान होगा वह क्या होगा कोई बुक हो सकता है अर्थाक नियमों का जो है कि वह किताब हो हो सकता है या फिर वह बंच आप डॉकुमेंट्स हो सकता है बंच आप डॉकुमेंट्स हो सकता है अर्था जो है कि डॉकुमेंट्स को हिंदी में क्या बोलते हैं डॉकुमेंट्स का मतलब होता है जो है कि शमु शमुच्छ है इसका मतलब है कि यह कोई किताब होगी और अगर यह क्या होगा यह लिखा होगा नियम लिखे होगे कि देश को कैसे चलाए जाएगा तो कोई भी देश है कोई भी जो देश है अगर उसके वहां पर कोई किताब है जो यह बताती जलेगा और हर सरकार उसके उसी के अंसार सासन करती है तो हम कहेंगे कि वही संविधान या फिर bunch of documents का मतलब है हो सकता है किताब वहाँ पर ना हो जैसे हमारे पास तो एक किताब है हमारे पास एक किताब है रुके हम इस किताब को दिखा देते हैं आपको एक सिकन दीजेगा बच्चो एक सिकन दीजेगा मुझे किताब मिल नहीं रहा है तो हमारे यहां जो संविधान है वह एक किताब के रूप में है जो हम लक्षमिकान देखते हैं उन्होंने भी क्या किया है संविधान को सरल करने का प्रयास किया है लेकिन अगर आप देखना चाहेंगे तो हम लोगों के पास हमारे देश के पास क्या है एक बुक है जिसको हम संभीधान कहते हैं लेकिन कई जगों पर बुक नहीं होगा वहां पर कुछ documents होगे और सभी documents को मिलाक एक जगे रख दिया गया होगा उन्हीं documents के अधार पर देश चलता होगा जैसे आप कह सकते हैं UK UK के पास कोई एक किताब नहीं है उनके पास bunch of documents हैं उसके अधार पर वह क्या करते हैं अपने देश को चलाते हैं तो चाहीं UK हो या फिर हमारा देश हो अच्छा ध्यान दीचेगा मैं बारवन यहां पर इंडिया लिखोंगा इसका मतलवी नहीं है कि आप कहिए कि सर आप भारत नहीं लिख रहे हैं अना ईसका मतलवी नहीं है ठीक है तो इंडिया भारत हमारे लिए एक ही है पॉल्टिकल जो लीडर है, उनके लिए इंडिया और भारत अलग हो सकता है. हम लोग तो क्या हैं? हम लोग नागरिक हैं. तो हमारे लिए इंडिया और भारत एक ही है. ठीक है? तो जो किसी भी देश को चलाने की जो सर्वच बिदी है, वह बुख के फॉर में हो सकती है, तो ह समय बिपक्ष यह कह रहा है बर्तमान सरकार से कि आप सम्मिधान के अगेंस में काम कर रहे हो तो वो क्या कहना चाहता है वो किसी बिपक्ष यह कहना चाहता है कि जो हमारी किताब है आपको इसके हिसाब से नियम चलाना चाहिए था कानून चलाना चाहिए था आपको सरकार चल जो का उलंगन कर रहे हैं इसी तरह से अगर आप यूके में देखें तो बरतमान जो परधान मंत्रियें उससे कई लोग नाराज भी हैं और कई लोग खुज में कुछ लोग कह रहा हैं कि नहीं भीया आपने हमारे यहां की जो संवैधानिक परंपराती जो हमारे यहां का हम पर हम लोग नियमों पर काम करेंगे जैसे हम और आप कंपनी करूँगा आप यह काम करेंगे निया काल लेकिन को पर इसको चलाने का आधार परदान करते हूं उसको हम कहते हैं सं मिलड़ा ठीक है कानूनों का समुच्चे समुच्चे मतलब होता है उसका पूरा रोफ समुच्चे ही क्या कहलाता है श्रमिधान कहलाता है ठीक है क्या यहां तक हम सौंच पाए अब जो भी श्रमिधान होता है फिर से यहीं पर इसी तरह से समिधान बनाएए जो समिधान होता है वह क्या करता ह उस देश में उस देश में बिधी का सासन इस्थापित करता है बिधी का शासन इस्थापित करता है अब प्रश्ण आएगा बिधी का सासन क्यों और समिधान होना क्यों ज़रूरी है फिर से मान लेजें यह एक देश है और यहां पर अगर कोई समिधान नहीं है कोई सुप्री लौ नहीं है तो यहां पर क्या होगा कोई व्यक्ति आएगा बहुत ताकतवर होगा तानस्ता होगा और वो कहेगा कि मेरा नियम चलेगा तो उसका नियम ना चले इसके लिए जरूरी है कि आप पहले से ही कोई नियम बना दे जैसे पहले से अगर किसी घर परिवार में नियम तो कोई दूसरा नियम नहीं बनाएगा, जैसे आज आपका परिवार है, तो आपके नियम बने हुए हैं, दादा जी के जिम्मेदारी होगी, पिता जी के जिम्मेदारी होगी, चाचा किये होगी, माता जी किये होगी, पिता जो है के बहन जी के जिम्मेदारी होगी, सब होंगे नहीं पहले से अगर आपके हाँ नियम है तो देखो भीया आप बाहर से आओ खाना पीना खाओ और हमारी नियम है इसको आपको मानना होगा ठीक किसी तरह से जब हम उस देश को चलाने के लिए जब हमारे पास संविधान होगा तो उससे क्या होगा वहां पर विधी का सासन होगा क्योंकि शंविधान है क्या वहां किसी देश के लिए बनाया गया शंविधान सरोच बिधान है तो इससे क्या होता है उस देश में विधी का जो सासन है वह लागू होता है इसका मतलम जो संविधान है वह देश के वह देश के इस थली इस थली जली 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 और बायू छित्र में वायू छित्र में जो भी कारी होंगे जो भी कारी होंगे वह कारी किश्परकार होंगे कैसे किये जाएंगे उसका क्या करता है नियम बताता है उसका तरीका बताता है अब ध्यान देना जब हम समिधान की बात करते हैं तो जैसे कि मैंने पहला पॉइंट लि करहेंगा कि हम लेंड की बात कर रहें तो हमेरा जो साग्री छिटर है वहां पर पर कौसा कानून लागों देखिए जैसे जह है यह हमारा जोजलिएंगे तो यहां पर भी जो नियम लागू होगा कौंसा होगा यह हमारे संभिधान ही नियम होगा जैसे द। चाइना का एक पंडुबी चाइना से निकला, और चाइना से निकल कर वह जो है कि अफ्रिका की ओर जा रहा था, उसने सोचा कि हम भारत की किनारे जाकर ठहरेंगे, भारत क्या करेगा, मना कर देगा, क्यों कि वह उसका जलिये छेतर है, और कहेगा देखो भी यहाँ पर हमारी संप्रभुता है, संप्रभुता का मतलब है कि जहां पर अधिकार किसका है, बात किसकी चलती है, नियम किसके चलते है, जैसे आप कहते हो कि मेरे उपर सिर्फ और सिर्फ मैं ही राज करता हूँ, किसी दूसरी की कोई बात मैं मानने के लिए बात नहीं हूँ, तो आप अपन देश देख कि तुमको ऐसा करना होगा हम उनसे कहेंगे कि अपना मुह क्या करिए बंद रखिए हमें पता है हमें अपना देश कैसे चलाना है तो इसको हम क्या कहेंगे हम शंप्रभू है अर्थात भारत करता है कि वह आंतरिक मामलों में किस तरह से अपना नियंतरन करें किस सासन चला और इसी तरह से वह बाहर की दिन चीजु को मानने लिए बाद है की नई हम अगर बाद है तो संप्रभू को हरаты से अपनी विश्वें में हम देश में आंतरीक क्नितिया क्या होंगी दूसरे देशों के साथ क्या संबंद होगा हम डिसाइड कर सकते हैं तो हम संप्रभू हैं अर्थार हम चाइना के साथ कैसा रिलेशन रखेंगे पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान के साथ कैसा रखेंगे अगर हम ये निर्णे करने में सच्छम हैं तो हम संप्रभू हैं हम मनिपूर के मामले में हम जो है की हनियाना के मामले में हम जो है की दिल्ली के मामले में क्या निर्णे लेते हैं यह हम डिसाइड करेंगे तो हम संप्रभू हैं अर्था कोई भी बाहरिश रता अगर हमें किसी कारे को करने से नहीं रोग सकती, तो हम क्या हैं, संपरव FPS तो जो जलिये छेत्र है, वह उसमें भी हमारा क्या होता है, नियम और कानून लागो होते हैं, तो कौन से नियम और कानून? संबिधान के, वायु वाला छेत्र है, अर्था दिल्ली के उपर का जो हवाई चेतर है उस पर किसका नियंतर होगा हमारा ही नियंतर होगा न और उसमें हम क्या कार कर सकते हैं जो हमारा सम्मिधान बताता है तो कुल मिलाकर जो सम्मिधान होता है उस देश में बिटी के सासन को इस्तापित करता है उस देश के इस थल इसका जो सासन विवस्था कैसे चलेगे अब देखिए यहां पर एक नया सब्द आ गया वह है सासन प्रश्ण आएगा आखिर सासन का अर्थ क्या है सासन का अर्थ क्या है और सासन का मतलब है । जो हमारे और आपके जीवन के जो सार्वजनिक मुद्दे हैं। सारवजनिक मुद्दे इन सारवजनिक मुद्दों को लागू करवाने वाली शंस्था ठीक है कि लियर है तो जो हमारे जीवन के सारवजनिक मुद्दे क्या है कि कानून कैसा होगा कानून कैसा होगा हमारी सिच्छा ब्यवस्था कैसी होगी हमारा जो स्वास्थ ब्यवस्था है वह कैसी होगे हमारे यहाँ पर जो सामाजिक नियम है हमारे यहाँ पर जो सामाजिक नियम है वह कैसे होगे हमारे यहाँ पर जो आर्थिक परणाली है वह कैसी होगी आर्थिक परणाली वह कैसी होगी इस सब decide कौन करता है वह सम्विधान और सम्विधान क्या करता है सासन व्यवस्था को चलाता है सासन व्यवस्था कैसे चलेगी निश्चीत करता है सासन का मतलब हुआ सारवजनिक मुद्दे सासन का मतलब होता है सारवजनिक मुद्दे आप ध्यान दिजेगा सासन आप सुनते होंग यह जन प्रतिनिधियों के संदर है जन प्रतिनिधियों के संदर है इसका मतलब है कि जब आप मुख्यमंत्री शियम की बात करते हैं जब आप प्रधान मंत्री की बात करते हैं जब आप प्रधान की बात करते हैं हना तो इस सब लोग क्या है सासन का हिस्सा है यह हमारे चुने सार्जनिक मुद्दों पर निढने लेते हैं। कौन से indoor कानून कीसा होगा? सिच्छाμ किसे समाजिक नियम क्या होगे होंगे? समाजिक नियम में मतलब ये है कि दलितों को क्या अधिकार होंगे? बंचित समधाय के जो लोग हैं उनके लिए क्या क्या रखिया जाएगा वगेरा वगेरा इस सब कौन करता है यह चुने हुए हमारे प्रतिनिधी करते हैं तो जो चुने हुए सिच्छा बेवस्ता कैसे होने चाहिए, स्वास्त कैसे होना चाहिए, समाजिक नियम कैसे होने चाहिए, आर्थिक परणाली कैसे होने चाहिए, तो इसके लिए क्या कर रहा है, सासन क्या करेगा, नियम बनाएगा, या फिर नीती बनाएगा, नीती बनाएगा, और नियम और न करेगा वह डिसाइड करेगा कानून ब्योस्था कैसी होनी चाहिए स्वास्त का इस्तर कैसा होना चाहिए समाजिक नियम क्या होने चाहिए आरच्छन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए नियुक्ति किसकी कैसी होगी अना आर्थिक पढ़ाय टेक्स क्या लगेगा क्या नहीं बगैर बारे जितनी चीजे सब, इस सासन डिसाइड करेगा, सासन कहेगा पर सासन से, पर सासन से कहेगा कि भईया आपको क्या करना है, इन नीतियों को लागू करना है, जैसे आप जब डियम होंगे, आप जब एस पी होंगे, जब आप एस डियम होंगे, तो आप क्या करेंग उनकी जो है कि मंतिरी पर्शंद्दें बनाएं आप किया है प्रसासन का अंग है आपको कहा जाएगा इन नीतियों को लागू जीजे तो आप क्या करेंगे अगस्थ के माह में क्या होगा बिश्चारो पण होगा अब प्रसासन में आप अधिकार हैं SDM है डियम है आप SSP सहाब हैं जो भी पतपर हैं तो आप क्या है प्रसासन का हिस्सा है आप से कहा जाएगा कि भी आप पेड़ लगने चाहिए उसके लिए पूरी ब्योस्था करी तो आप क्या कर रहे हैं नियमों को लागू करवा रहे हैं ठीक इसी तरह से सरका समिध्हान तो समिध्हान यह बताता है समिध्हान क्या करेगा समिध्हान क्या करेगा जो हमारा चुने हुए प्रतिनिधी है वह सासन कैसे चलाएं यह उनको बताएगा अर्था जब भी वह निती बनाएंगे जब भी वह नियम बनाएंगे तो इनके उपर सीमा इनके उपर कानून बनाने हैं नीतियां बनानी है वह हमेशा क्या होनी चाहिए सम्विधानिक होनी चाहिए अर्था जो भी वह कारे करेंगे सम्विधान की दायरे में रहके करेंगे क्यों सम्विधान की दायरे में रहके करना होगा क्योंकि हमारा जो सम्विधान है वह खुद बताता है क सासन व्यवस्था कैसे चलेगे इसका मतलब है कि मुख्यमंत्री ची आए आज कहें कि देखो ऐसा है अब यहां पर कोई रोजगार नहीं होगा हटा दो सब कुछ बंद कर दो फिर उनसे कहा गया सिच्छा की बाद नहीं इसकूल क्या ही जरूरत है इसकूल को बंद कर दो मुख्यमंत्री है कल कोई होगा उस मख्यमंत्री के धौब बяхती के दवड़ा क्या कारे किया जाएगा यह सम्भीधान बताता है ना कि कोई बैक्ती बताता है आप इसलिए देखते हैं कि सासन बदलता है पर सासन बदलता है है लेकिन चलती सब चीजें एक ही तरह से क्यों कि सासन विवस्ता कैसे चलेगी यह कौन बताता है हमारा सम्मिधान बताता है क्या हम इस चीज को किलियर कर पाए ठीक है क्या हम इस चीज को समझ पाए कि यहां सब्सक्राइब कमेंट में जान इतना तो हमने क्या कहा सासन बदलेगा अर्था चुने हुए हमारे प्रतिनी भी बदल जाएंगे प्रतान जी बदल जाएंगे नगरपालिका के लोग बदल जाएंगे लेकिन शासन हमेशा एकी तरह से चलेगा क्यों चलेगा क्यों कि हमारे देश का जो सम्मिधान है या किसी भी देश का सम्मिधान है वह क्या बताता कि सासन में उस्ता क्या चलेगा तो हमने क्या कहा कि सम्मिधान क्या है सुप्रीम लॉप लेंड किसी देश में जो सबसे पर प्रमुख नियम है यह नियम ही क्या करता है बिधी का सासन स्थापित करने का मतलब है कि अब यह नहीं होगा कि कोई ब्यक्ति मान लेते हैं कि आज मुख्यमंत्री बने और बड़ा आक्रोसित है कि पहले की सरकारों ने ऐसा किया अब ही हम सब काई आप विधी की अनुसार रसासन चलाने में जो उसका इस ठलियच चेत्र है है उसके जो नियम है वह कौन बताता सम्विषान बताता है और समविधान यह भी बताता है कि सासन ब्योवस्था कैसे चलेगी यहां तक किलियर सासन प्रसासन में भी किलियर हो गया होगा ठीक है अगला देखें अभी तो सम्विधान को बहुत समझना है ठीक अगला जो पॉइंट है उसको समझें यह जो हमारा को डिशाइड करता है सक्ति और स्वरLING को निर्धारित करता है अब इसका मतलबी है कि सरकार सरकार का गठन कैसे होगा क norm कौन है जैसे अभी जो है कि मुख्य armpari جी हैं मुख्य मंत्रीsti को लगे कि हमें क्या करना चाहिए खुब मंत्री बना देने चाहिए जब ज़्यादा मंत्री होंगे तो सभी बिद्धायकोस उगे जैसे कि आपको पता है कि इस समय क्या होता है एक दल बना एक राजनीतिक दल सत्ता में है तो मालुम चलता है उसके कुछ दो लोग तूट कर दूसरे हिस्से में चले गए अब ऐसे मुख्यमंत्री जी बड़ा परिसान रहते हैं कि भाया कोई भी जो है कि आता है हमारे विधाय को त बताया जा सकता है लेकिन उसका नियम है ठीक किसी तरसे सरकार जो होगी कब वैलिट सरकार होगी अब मालो एक ऐसी कंडिशन देखो कि कहीं पर चुनाव हुए और चुनाव में किसी को बहुमत मिला नहीं कोई राजनीतिक दल सबसे बड़ा नहीं सब मिले जुले हैं अब स सरकार किस की बनेगी किस कंडिशन में कौन सी सरकार रहेगी यह सब हमारा समिधान बताता है अब सरकार बन गई तो उसकी सकती क्या होगी क्या वह समिधान को पूरी तरसे बदल सकती है क्या वह नया समिधान लिख सकती है क्या वह जनता के अगेंस में कारे कर सकती है क्या व उनका जो दाईत्व है वह क्या होगा और उन पर नियंत्रण कैसे होगा उन पर जो नियंत्रण है वह कैसे होगा ये पिया करता हमारा समытधान बताथ liberal जैसे कि हम सवरकार सब्दी उज करते हैं तो इसमें तीन चीज़ क कौन सी इसमें विधाईका अब देखेएगा इस चीज़ को एकस्पलेन कर比較 का मतलब होता है बिधि बनाने वाली शंस्था और विधि बनाने वाली संस्था है हम इसको दो संस्थाव की रूट में ले सकते हैं आगे चल को और इस पर जैसे हम कह सकते हैं संसत क्या करती है बिधी बनाती है और ठीक इसी तरह से जो बिधान सभा होती है राजी की स्थाफ़ जिस राज के आप होंगे वहां की बिधान सभा वह भी क्या करती बिधी बनात संव्विधान होना चाहिए और अगर कोई कानून समंविधान की में आप क्या करेंगे सुप्रीम कूछ कोट मे संसद के द्वारा बना बनाए गए इस कानून को रिजेट करेंगा जो संविधान की अगेंस में इसका मतलब क्या है अगर इस संविधान ना होता तो संसत क्या होती बहुत पावरपुल होती लेकिन यहीं संविधान सरकार की सक्की को बता देता है कि भाया तुम संसत के रूप में हो या विधान सभा विधान सभा कहा होती कानून बनाया वह समिधान के एगेंस में और उस कानून को क्या किया जाएगा कारेपालिका कारेपालिका में कौन लोग है आप लोग सामिल होंगे जैसे कारेपालिका दो तरह की होती है एक होती है राजनितिक कारेपालिका एक होती है इस्थाई कारेपालिका या परसासनी कारेपालिका राजनितिक में जैसे जो लोग चुनकर प्रतिनीदी आते हैं जैस प्रसासनी कारेपालिका में आप लोग है आप क्या है आई-पियस के रूप में अपनी अलग-अलग विभावों में मंत्रालों में अपनी सेवाई देते तो आपके उपर भी क्या है नियम लागू होते हैं आप कितने भी बड़े पत पर पहुंच जाएं आप कोई भी ऐसा कर सकते जो क्या है और संब्धानी को मतलब आपके पास पावर बहुत है लेकिन पावर की शीमा क्या है आप संब्धान के दाएरे में आप संब्धान के दाएरे में रहकरी काम करेंगे जैसे अगर आप मान लेते हैं कि आप प्रधान मंत्री बन गए या मुख्यमंत्री बन आते हैं आपने क्या किया आदेश दिया या आप कोई अधिकारी हैं आपने आदेश दिया कि उसको उठा लाओ आपने क्या आप कारे पालिका हैं आपने जो कारे किया ओ असम्वेधानिक था वह ब्यक्तित तुरंद क्या करेगा हाई कोट या सुप्रीम कोट जाकर आपके क्र कि आप समिधान से ब्योंद जाकर कोई कारें नहीं कर सकते ठीक इसी तरह से नियाएपालिका नियाएपालिका भी क्या हुआ है सम्मिधान से बढ़ा व्हसब बढ़ा हुआ गया जैसे बटमान जो चीप जशेसी आप इंडिया हैं वह एसा नहीं है कि वह प्रधान मंत्री जी को तलब कलने प्रधान मंत्री यहां पर आइस बताइए क्या हो रहा मनी पूर नहीं this क्यो़ उपर क्यों कि वह सरकार का अंग है और उनकी स Singer और सिमाय है कुल मे लाकर हमारा जो समीध्यां है वह यह काम करता है और इसी के साथ वह एक और काम करता है वह सक्तियों का प्रिथक्रन करता है सक्तियों का जो प्रिथक्रन प्रिथक्रन का मतलब है distribution of power क्यों करता है ताकि कोई भी सरकार और सत्ता कोई भी सरकार और सत्ता निरंकुस ना हो जाए आप खुश समझे कि किसी भी बैक्ति को अगर आप पावर दे देंगे तो आज तक दुनिया में ऐसा कोई बैक्ति नहीं है जिसके अंदर पावर मिलते ही उसका असर ना हो कहा जाता है कि सबसे जो बुरा नसा होता है वह पावर का होता اور इस समुधान सभा की जो सदस्थ थे जो लोग समुधान लिख रहे थे वह इस चीज से परचित थे और उन्होंने कहा कि नहीं भाई हम क्या करेंगे सरकार और सत्था निरंकुस नहों हो जाए इसलिए शक्कियो का प्रथक्रण का मतलब है कि जो सरकार की अंग है जो बिधाई का है कारेपालिका न्यायपालिका है सब की सक्क्यों को बता दो और सभी यहां पर लिख सौट में लिख दे रहा हूं बिधाईका कारेपालिका और न्यायपालिका इन तीनों की शक्तियां है और तीनों को कहा कि आप तीनों क्या करना एक दूसरी से स्वतंत रो और एक दूसरी से स्वतंत रहेकर काम करोगे लेकिन तीनों को एक दूसरी से क्या करना है चेक और पैलेंस करते रहेंगे ताकि कोई भी अपनी शेमा को लांग ना सके कोई अपनी बॉंडरी को लांग ना सके अगर समिधान न और आएंगे इसके बाद हम अगर समिधान को समझे और क्या करता है समिधान किसी भी देश का शमेटान संोल है वह होगा के जनता या या फीर आप एक सब्ढ यूज कर सकते हैं नागरीकách उनकी अधिकारों की रक्षा करता है उनकी परदकाई करने का मन कर रहा तो कई मुझे क्यों कर रहे हो कर तो हमें ne पता आज मार्वान करने का चल ऊठा ले गहें आपको इतना पीटा आपका जो है की थे üzfight class of last class अआप आपने कसम ले आप क्या करेंग है IPS बनेंगे और IPS बनते ही इसको मुर्गा बनाएंगे तो आपको इतना करने कि जरूवत नहीं Baptist नहीं आप उसको वैसे भी मुर्गा बना सकते हैं क्यों मुर्गा मतलब उसको कुछ इसका है कि हमारे और आपके अधिकार हैं कुछ यह अधिकार कौन दे रहा है संभिधान दे रहा है और इसलिए दे रहा है ताकि कोई भी शरकार हमारे अधिकारों का हनन ना कर सके चुंकि अगर अधिकार जो है कि संभिधानिक नहीं होंगे तो आने वाली जो सरकार हैं और सत्ता है कभी भी निरंग कुछ हो सकती तो आपने देखा होगा आपने सब्द सुना होगा एक सब्द वह है फंडा मेंटर राइट आगे चलकर मैं बताऊंगा फंडा मौलीक अधिकार क्यों दिये गए और वो समिधान के द्वारा ही क्यों दिये गए क्योंकि हमें भी पता था आगे चलकर कोई ऐसा ब्यक्ति आ सकता है जो तानासा हो सकता है उसकी तानासा ही को रोकने उसके कृत्तियों पर नियंत्रण कैसे लगेगा जब पहले से ही लोगों की अधिकार लिखे होंगे मानलो यहां हमारे यहां पर एक से ब्यक्ति की सरकार आई उसनी कहा कि जो लोग कानून नहीं होता कोई नियम नहीं होता तो नियम कौन से समिधान समिधान ने देखा था समिधान सभा को बनाने वाले जो लोग थे उन्होंने देखा था कि आजादी के संघर्ज के दौरा हम किस तरह के जो है कि किस तरह से कानूनों की मांग कर रहे थे आकिर हमारे और अंग कि लिए करता है ताकि हमारे यहां पर लोगतंत्र रह शकित।, अगला जो लाइन है वुअ है लोगतंत्र की शुरच्छा करता है क्या है है अगर अगे समिधान नहीं होता और प्लग अलग चीजह है नियम है प्रंपरा है कुछ नाकुमेंट्ट शाषनी चलता है ते यही मित नियम चला स्टत Houston नहीं रहता डेमोक्रिसी सुरच्छी टूराइगा जब इस चलाने वाले जो मुल्य है वह क्या हूं चलाने जो मुल्य हैं शुरच्छित रहे और सुरच्छित कब रहेंगे जब हमारे पास यह जो हमारी नियम है वह बहुत क्या हो मजबूत हो बिढ़ी ऐसी हो जिसक guitall nahsakay अगर हमारे हैं पर डिमोक्रेसी है वह इस वजे से सम्मिधान नहीं तो हमारे बगल में मेम्मार को डेख लेजे कहने को मेम्मार में सम्मिधान है लेकिन उहाँ पर डिमोक्रेसी चल नहीं पाई क्योंकि डेमोक्रिशी के जो आइडियल्स थे उनको वहां पर फॉलो नहीं किया गया हमारा जो समिधान है वह इतने डिटेल तरीके से हर चीज को लिख देता है और सबकी सिमाई इतने इस परस तोर पर बता देता है कि कोई अपनी सक्ति को लाही नहीं सकता को बिपक्ष क्या कह रहा है कि यह बिपक्ष कह रहा है संसद जो है कि चली नहीं रही हना किसी मुद्ध कोई भी बिल आ रहा है कोई कानून बनाए जा रहा है तो बिपक्ष उसमें सामिल ही नहीं हो रहा है सरकार के पास इतने संसद हैं कि वह बोटिंग करवा के पास कर ले र कानून क्यों बनाया लेकिन इब बिपक्ष के मतलव है कि जो कुछ हमारी सरकार करे सरकार के जो भी अंग है विधाई का हो विपालिका जितने भी करें उन्स सब्कों क्या करना है इसी लिए सकतियां द गए नहीं है सबको जैसे न्याइपालिका को कहा गया है कि जब भी आपको कुछ भी ऐसा कृत्त लगे जो अलोगतांत्रिक हो गैर लोगतांत्रिक हो आप क्या कीजिएगा उसको समाप्त कीजिए कोई ऐसी विधी विधाय का बना दे जाए तो आप उसको रोकिएगा कारेपालिका को ऐसा काम कर दे तो आप क्या कीजेगा सुप्रियम कोड को अधिकार दिया गया है कि आप क्या करें आप सम्मिधान के ब्याक्या का अधिकार हम आपको दे रहे हैं और सम्मिधान के ब्याक्या और उसके भाव को देखते हुए आप क्या कीजेगा आदेश दीजेगा क्योंकि कि आपको हमने आदेश देने का अधिकार दिया है क्यों कि लोगतंत्र को हमें सुरच्छित रखना है तो जो समिधान होता है वह किसी भी देश का हो अगर उसको लोगतंत्र के लिए बनाये गया है तो क्या होता है लोगतंत्र का एक बहुत बड़ा आधार होता है ठीक है फिर अगला अगर हम देखें तो जो समिधान होता है कि हमारा जो देश में ले जाना चाहते हैं कि इसा में ले जाना चाहते हैं या फिर हमारे देश के लिए क्या आदर्स होंगे, क्या मुल्य होंगे, इसकी जानकारी हमें किस से मिलती है, शम्मिधान से मिलती है, जैसे अगर हम अपने देश को देखें, तो अपने सम्मिधान को जो हम पढ़ना चालू करेंगे, तो हमें पता चलेगा कि हमारा सम्मिधान कहता है हमारा जो देश होगा वह लोकतांत्रिक देश होगा हमारा जो देश होगा वह पंत निर्पेच देश होगा क्या यह कैसे पता चलना क्योंकि हमारे पास सम्मिधान है अगर कोई ऐसा डोकुमेंट ना होता लिखित रूप में क्या होता तो हमें कैसे पता चलता कि महात्मा गांधी जी क्या सोचते थे हमारे यहां पर जो अन्य फ्रीडम फाइटर थे वो क्या सोचते थे समिधान सभा के लोग क्या सोचते थे उन्होंने जो समिधान बनाया है उससे हमें पता चलता है कि हमारे देश के लिए आदर्स क्य आगे बढ़ना चाहिए, किन-किन मुल्यों को हमें सरचित रखना चाहिए, ये सब किसे पता चलता है सम्मिधान, तो किसी भी देश का जो सम्मिधान होता है, वह उसके आदर्सों और मुल्यों को क्या करता है, प्रतिबिम्बित करता है, उसको बताता है, उसको इंगित करता ह है और इस तरह से हम समझ पाए कि सम्मिधान क्या होता है क्या मैं आपको समझा पाया कि सम्मिधान क्या होता है तो हम पहला सब्सक्राइब पाई समयधान अब हम समझेंगे पॉलिटी लेकिन उससे पहले मुझे एक बार बता दिजे हम समय भाइक कि नहीं प्लीज बताएगे प्लीज प्लीम प्लीज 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 के लिए वर्ट तो तेजी से बच्चों क्या रिंदम सुस्त पड़े क्या को सिजय सोन को आप लोगों ने सेहर नहीं किया ना केवल 30 लोगों ने सेहर किया है केवल 30 लोगों ने सेहर किया बताए कि हम समझपाए तो समिधान हमने Constitution समझा तो अब हमारी जो पूरी जर्णी होगी उसमें क्या है हम बार-बार इनी चीजों को Constitution को अपने समिधान को समझेंगे देखेंगे अब हम दूसरा सब्द समझते हैं वह है प्वालिटी है अच्छा देखे समिधान की हम बात कर रहे थे तो समिधान की इसी जर्णी में यह चीज हम कुछ डेटा देख लेते हैं आपके सामने कुछ देश हैं और इन देशों का समिधान बताया गया है तो समिधान जो बनने की कि परिक्रिया है आपको भी पता है हमारा जो देश का समिधान बना वहां ना इंटिन 46 में बनना चालू होता है 1949 में complete होता है 26 जनुरी निस सब्टाबश को हमारा समझतान लागू होता है उससे पहले और देखेश के अलग-अलग छित्तुर में समिधान बन चुके थे तो उसके एक छोटी सी लिष्ट है हम आगे चलकर सम्मिधान कितने परकार का होता है वो सभी चीज़े डिसकस करेंगे अभी तो हमें सम्मिधान सब्द समझना था उसको हमने समझा यहां पर देखें तो आपके पास एक मैप है और इस मैप में दिखाए गया है कि कहां पर यूके 1215 में अभी जो आप यूके देख रहे हैं तो यहां का जो नियम चलता है जो कानून चलता है उसका एक मोटा ढाचा है वह 1215 में ही बन गया था नहां तो लोगतंत्र के पॉंट अब्वेश से एक बहुत प्रारंभिक प्रयास है वह यहां यूके में दिखाई देता है तो यहाँ पर क्या हुआ था यहाँ पर पहले दर्सन राजपदती थी राजा का सासन हुआ करता था लेकिन वहाँ के लोगों ने कहा कि नई भाई ये ठीक नहीं है वहाँ पर एक बिरोध पर दर्सन होने वाला था बड़े इस तर पर हिंसा हो सकती थी लोग अपने हग के लि ॔ Southeast । यहांपर देख सकते हैं आपको बारेश hen उसके बाद जिस देश की सब बहुत ज्यादा चर्चा होती है वह संमिधान होता यह जो समिधान लिखित समिधान बनता है यहां पर लिखे सम्मिधान नहीं था बाचीत हुई कुछ चीजों पर सहमती बनेगी उस पो गए आगे हम फिर से इस पर बात करेंगे लिखेत में क्या अंतर है कैसे सम्मृधान को सबीकर करेंगे मैं सब्सक्राइब अभी आपको जो जानकारी दे रहा हूं उस सम्मिधान के जो है 1814 में समझिधान बनता है Belgium 1831 में लगजंबर में इथा यहां पर समिधान 1872 बन जाता है तॉंग आस्टेलिया निस सो एक में समिधान यहां पर बन जाता है और जो केनेडा है वहां पर 800 675 समयधान बनता है इसी तरह है तो जो भी मुल्य हमने समिधान के बताए उन मुल्यों को देखें तो लगभग हमें एक हजार बर्स का एक इत्यास हमें मिल सकता है कि लगभग 1000 कि सम्धान बनने की परक्रिया या उस जो मुल्य है वे धीरे भिक्सित हुआ पहले जो देश थे वह सभी सम्मिधान के त्यत्षाज brought the से अधिकान जोगह पर राज्य तंत्र राज्य तंतर में राजा का सासन होता था और तो राजा का सासन में राजा और रानी के उपर सब कुछ होता था लेकिन धीरे-धीरे क्या हुई यह परकिरिया बदली सम्मिध्हान देशों में आने लगे सम्मिध्हान से लोकसासित होने लगे और आज के समय में माना जाता कि जो सम्मिध्हानिक मुल्ले है जो सम्मिध्हा दूसरा सब्द समझते हैं पॉलिटिक यहां तक तो कोई किलिया कोई डाउट नहीं होना चाहिए न ठीक है अगला जो सब्द है वह हमारा पॉलिटिक ठीक है तो अभी हमने जो समिधान समझा वह क्या था हमने देखा कि समिधान क्या है वह सर्वोच बिधी है और सर्वोच बिधी किस रूप में है या तो वह बुक के रूप में है या फिर वह कई डॉकुमेंट्स के रूप में है एक सेकेंड केगा वह कई डोकुमेंट्स है तो जो समिधान है दरसल क्या है यह सिधान्त होता है कि हमारे देश में कैसा क्या होना चाहिए यह सिधान्त बताता है यह क्या करता है सिधान्त बताता है यह क्या करता है नियम बताता है जैसे हम सब लोग मिलकर घर पर बैठें और हम डिसाइड करें कि आपको क्या करना चाहिए मुझे क्या करना चाहिए उनको क्या करना चाहिए उनको क्या करना चाहिए तो हम लोगों जो नियम बनाए यह क्या सद्धान्तिक स्बस्yas है किसी चीज पर लिख लिखी गई चीज है जब आप सिधनात को सिधनात और नियम है दूसरे सब्नों में जो हमारे अब झालनी के लिए बनाए गयए सिधनात नियम है मैं लाली करते हैं जब इनको हम लागू करते हैं तो लागू करते समय जो मुद्दे या जो हम कारे कर जो मुद्दे हमारे शामने आते हैं या जो हम कारे करते हैं वह क्या है पॉलिटी है वह क्या है पॉलिटी दूसरे सब्दों में कहें तो जो सम्विधान है इसका ब्यावहारिक पक्ष है वह क्या क्या है पॉलिटी वह क्या है पॉलिटी टिक तो समिधान क्या हुआ सैध्धान्तिक पक्ष और जब हम सिध्धान्तिक पक्ष को लागू करने का प्रयास करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे उसको कहेंगे पॉलिटी इसका मतलब यह है कि समिधान में जितनी चीजे लिखी गई है समिधान में जो चीज हम से कहा गया है हम से कहा गया है मतलब सरकार से कहा गया है हम से हमें आदेश मिला है हमें सत्य मिलें समिधान में जो कहा गया है जब उसको आप लागू करेंगे तो उसको लागू करना ही क्या है पॉलिटी है उसको लागू करना ही पॉलिटी है इसको म बाते बहुत किलियर हो जाएंगे हम क्या करते हैं हमारा जो समिधान है इसके कुछ अनुछेदों को मैं एक्जामपल के तौर पर आपसे कोड करता हूं अच्छा ध्यान देजेगा मैंने एक सब्द यूज किया अनुछेद अनुछेद को अभी समझे लिजे नियम संख्या ठ यह कहता है कि और इस प्रिश्यता का अंद किया जाता है और इस प्रिश्यता का अंद किया जाता है ठीक और इस प्रिश्यता का अंद किया जाता है यह क्या कहता है समिधान ने कहा कि किसी के साथ जो है कि टच बेल्टी या जो छुआ छूट की भावना है वह नहीं की जाई कोई बैक्ति ऐसा कारी नहीं करेगा जिससे छुवा छूत पहले ठीक है अर्था जो यह छुवा छूत का जो कृत है यह बहुत ही गलत है यह घिनोना है यह नहीं होना चाहिए तो इसी लिए ओश्पिरिश्यता हना जिससे एक ओश्पिरिश्यता का मतलब है टच करने से तो जब हम समिधान बना रहे थे तो समिधान बनाते समय हमने देखा था कि तो गलत है सभी को समिधान में सभी को समान माना गया तो सभी को जब समान माना गया है तो उस चीज को लिख दिया गया समा समिधान में कि कोई भी जो है कि क्या होगा यह अंटच बिल्टी को बढ़ावा नहीं देगा और अगर कोई ऐसा बेट्टी कृति करता है अस्प्रिशिता को बढ़ावा देता है तो उसके लिए संसत क्या करेगी कानून बनाएगी तो यहां पर अनुछे सत्रे में लिखा हुआ है कि अस्प्रिशिता का अंत किया जाता है लेकिन एक बाए होता तो क्या इससे बात बन जाएगी क्या इससे बात बन जाएगी लोग तो गुसा हो सकते हैं ठीक इसी तरह से आपने नियम बनाया कि आप बहुत ही प्रेम मोहबद के साथ रहेंगे लेकिन क्या यह ब्योहारिक है कि ऐसा हो जाए कोई आप प्रेम और ब्योहार से रहेंगे को अगर समिधान में जो लिखा हुआ है सिफ इसको ऐसे ही छोड़ दिया जाए कि बहुत समिधान यह कहता है और इस प्रिस्था का अंत कर दिया गया देश के सब लोग मानने कि जो है कि क्या होगा और इस प्रिस्था नहीं होगी क्या यह हो पाया आज भी आप देखते हैं कि हम अगर समिधान जो है कि यह आधिकार नहीं देता कि भी इसके लिए कानून बनेगा और कानून को तोड़ेगा उसको सजा मिलेगी तो समिधान का यह जो मुल है लागो इने उपाता तो अब इसको जब हम लागू करने का प्रियास करेंगे तो हमारे सामने देखे कुछ च्बान ले यह गयते हैं मैं जा रहा था और किसी ने मेरे साथ से कहा कि दूर हड़ा मैंने कह ख़तम हो गई है आप ऐसा नहीं कर जाता है छुआ छूट को जो चुआ छूट का क्रित्त है इसको जड़ से समख खतम किया जाता है इस प्रकार को कोई क्रित्त नहीं करेगा बस इतना लिखा है लेकिन इससे तो बात होगी नहीं यहां पर बताना होगा कि और प्रिस्ता किस-किस रूप में बोलने के रूप में कृति के रूप में किस तरह से दूसरा अगर और वह ब्यक्ति करता तो किस ब्योभार कोПस्थ नही Deni को Going कर रहा है इसका मतल। वह गमतल। सकते हैं किसी ब्यक्ति के साथ तो गलत कर रहा है तो उसके लिए कौन स सा काण किस प्रकार का कानून होना चाहिए किस प्रकार की सजा देनी चाहिए या फिर उसको फासी पर लटका देना चाहिए यह भी तो कुछ बताये जाएगा ना तो यह सब क्या है इस से जुड़े हुए मुद्धे है ठीक है इसमें यह भी होगा कि सरकार जो औस प्रिशिता का जो भाव है यह लोगों के अंदर से हमेशा के लिए खत्म हो जाए सरकार उसके लिए क्या क्या काम कर रही है तो यह क्या हुए मुद्धे हुए तो यहां पर समिधान का आर्टिकल से 17 यहां पर बस यह लिख देता है कि हमारे देश से औस प्रिशिता को समाप्त किया जाता है इस से धांतिक पच्छुआ उसको ब्यावहारी वह बताएगी उस्प्रिशिता क्या होगी अगर को इस परकार कौन से आच्रन को इस जो है कि उस्प्रिशिता राटा है तो इसका मतलब इस समीधान कि नियम का उलंगन कर रहा है उसको किस कानून के तहर ना जो बहुत क्रियाटी तरीके से जिसमें सब को बताया जाती गत अधार पर कोई भी जो discrimination है वह ब्यक्ति की मानवी गर्मा के खिलाप है हमें नहीं करना चाहिए कोई नाग टक हो सकता है कोई भी प्रयास तो सब चीजे क्या होगा इसमें हम लागू करेंगे हमारे समयधान का आर्टिकल है सिक्सटीन हमारे वह क्या क्या कहता है कि लोक नियोजन में ओसर की समता होगे ही है औसर की समता होगा इसे समता यहां पर प्रषणि यह आएगा कि नहीं भया इन लोक नियोजन क्या होता है सबसे पहले तो यही चीज को डिफाइन करना होगा कि लोक नियोजन का बिस्तार क्या है अर्थाट इसमें सरकार का कौन कौन सा अंग आएगा और सरकार की किन कारियों कि इसमें रखा जाए क्या सभी पर यह नियम लागू होगा क्या लोक नियोजन में औसर अर्थात जो रोजगार स्रिजित किया जाएगा उसमें सबको औसर मिले तो सबको में इसमें सबको औसर की समता होगी इसमें क्या होगा क्या यहां पर सभी बर्गों की बात की जा रही है बर्गों अर्थात क्या इसमें गरीब और अमीर सबको एक ही ज रूप जो इसमें सामाजिक रूप से पिछड़े हुए जो लोग हैं उनको रोजगार कैसे मिले यह कैसे होगा यहां पर आरच्छन वाला मुद्दा भी आ जाएगा कि नहीं फिर इसमें एक मुद्दा यह भी आ कितनी दच्छता होने चाहिए और दच्छता है कि नहीं है उसको कैसे चेक किया जाएगा तो समिधान का जो आर्टिकल 16 वह तो सिप्ट यह कह देता है कि लोकण scripture में ओस्र की सम्ता होगी लेकिन उस सम्ता को लाग誌 करने के लिए इस नियम को सहिखेके करने केके लिए की ब्यवहारिक मुद्देन आएंगे और यह जो व्योवहारिक मुद्ध्यान संवम्हारिक संविधान संपäl akkor 19 घίο अभिव्यक्ति की स्वतंतरता की बात करता यह कहता है इता है कि आप बोज सकते हूं अब आज इसे ही जोड लेजे अब वाकियों अभिव्यक्ति की सुतंतरता का इसकी सीमाई क्या होगी क्या कोई ब्यक्ति कुछ भी बोज सकता है और किसी को कुछ बोज सकता है आप इसी में राहुल गांधी जी वाला जो केस है उसको जोड सकते हैं तो बाक औ और अभिव्यक्ति की सुतंतरता क्या ही गई है किसमें होगा लेकिन इसी में वाक्व और अभिव्यक्ति की सिमाएं क्या होगी और अगर कोई व्यक्ति इन शिमाओं का उलंगधन करता है कोई उलंगधन करता है तो कितनी सजा दी जाए सजा कैसे दी जाए और सजा जो दी जा है मतलब क्या होता है जब आप धर्म के आधार पर नफरत वाले बयान देते हो तो क्या ओभी अपनी बात कहता है लेकिन इस बात को लागू करेंगे तो इसमें हाई Supreme Court के बहुत से judgment आ जाएंगे, High Court और Supreme Court के बहुत से judgment आ जाएंगे, बहुत से कैसे सा जाएंगे, यह सब क्या हुआ, इसका ब्यवहारिक पच्छ हुआ, यह क्या हुआ, इसका ब्यवहारिक पच्छ, समिधान क्या कह रहा था, सिर्फ इतना कह रहा था, लेकिन इसका ब्यवहार पच यह क्या है यह पॉल्टी यह क्या हुआ प्वाल्टी और यह क्या हुआ एक चीज कि लिए और मैं आपको एक जंपल देता हूं का इतना मुद्दा यह स कब स्कूर करें इसको कौन करेंगा तो सुप्रीम कोट में डिकार का मतलब यह कि मेरे हाथ पेरों काटे जाएंगे मुझे जान से नहीं मार जाएगा क्या क्या मैं भूखा रह सकता हूं क्या मैं परदूसर्ण में रहने के लिए मुझे मजबूर किया जा सकता है क्या मुझे परदूसरी पानी पीने पर मजबूर किया जा सकता है क्या मुझे लगा कर कहीं एक स्थान से दूसरी स्थान तर ले जाया सकता है क्या मुझे अपने जिले का अधिकार का भाग है की नहीं तो आर्टिकल 21 जीवन के अधिकार की बात करता है लेकिन जब हम इसको लागू करते हैं तो इससे जुड़कर कई मुद्दे आते हैं और यह जितने मुद्दे मैं आपको बता रहा हूं इस सब मुद्दे सुप्रीम कोट के सामने गए और ब्यापक हो चुका है क्यों कि जीवन के अधिकार को लेकर अलग-अलग समय में अलग-अलग केस आई हना कई बार जीवन के अधिकार में यह हुआ कि भाई आप विदेश नहीं जा सकते उन्होंने सुप्रीम कोट गए उन्होंने कहा कि साब इसमें लिखा कि जीवन के अध अधिकार मिलना चाहिए बहुत से चीजे जोड़ती चले गई और इसमें यह पहले संविधान का जो इसका सोरूप था उससे 20 गुना व्यापक हो चुका है तो यह सब क्या है जो यह विस्तार हुआ यह इतना जो व्यापक हुआ यह क्या है पॉलिटी है यह क्या है इसको चलाना है यह क्या है सःध्धांतिक पच्छ यह क्या हुआ सैध्धांतिक है अब सैध्धांतिक पच्छ को मैं लागूं तो करेंगे लागू के जाएगा तो जब लागू करेंगे और लागू करेंगे तो आपको बहुत से मुद्दों को फेश करना होगा लागू करने के लिए जो जो कारे करेंगे ये सब क्या है पॉलिटी है ये सब क्या है पॉलिटी है ठीक अब देखे क्या पॉलिटी को हम क्या समझ सकते हैं पॉलिटी का कि भाई यह हमारे समयधान का ब्यावहारिक पक्ष है और इस ब्यावहारिक पक्ष में क्या होगा संसत कुछ समय समय पर कानून मनाएगे इसमें जो न्याय पालिका है वह क्या होगी समय समय पर कुछ नेड़े देगी जो पॉल्टी है वह क्या बताएगी कि जो हमारी संस्था यह सही से काम करें और अर्थाद कि की रूपमे है किताब की रूपमें। यह लिखा हुआ है। तो इसको क्या किया जाएगा आग्जिक्यूट करते समय हम देखेंगे कि अलग अलग समय पर समिधान को लागो करने के लिए संसद अलग-अलग कानून बना रहे हैं आप देखें आपको मैंने कल ही नीज पेपर बताया था और सरकार आए दिन जो बिल बनाती है कानून बनाती है जो कानून बनाती है जो एक्त और नियम अधिनियम लाए जाते इस सब क्या यह quality है नियाइपालिका जो भी आदेश दे रही है जो भी नेड़े दे रही है यह सब क्या है यह quality है जो संस्थाइज जिस तरह से कार कर रही है जैसे election commission से कहा गया है कि भाईया आप क्या करोगे स्वतंत और निस्पत चुनाओ करवा रहे हैं उसमें क्या-क्या problems आ रही है आपको याद होगा तो एक दोर हुआ करता था कि बोटिंग हुई और बोटिंग के बाद जो बोटिंग की पेटी थी वही गायब हो जाती थी इसके सामने ब्यवहारिक चुनों तो आज law and order को maintain करनी की जिम्मेदारी संस्थाओं पर है वह संस्थाएं सही से law and order को maintain कर रही है कि नहीं यह क्या है quality है इसी तरह से आप देख लिजिए UPSC है मानलो UPSC को ले लेता है UPSC संब्यद्हानिक संस्था है UPSC को कुछ निर्देश दिए गए है कि आप क्या करोगे आप जो है कि लोगों का चैन करो अब UPSC सही से काम करे या ना करे यह सब क्या है quality का हिस्सा है तो आगर नहीं काम करेगे तो आप इसकी आलोचना करोगे और कर रही है तो आप इसकी क्या कर रहे पर संसा कर रहे हैं तो जितनी भी संस्थाएं हैं जितने भी न्याय पालिका और संसससे जुड़े हुए मुद्दे हैं यह सब चीजें कुल मिलाकर जहां हमारा समि संभिधान है उसका जो ब्यवहारिक पच्छ है वही क्या है पॉल्टी है अर्था हमारे देश में जो कुछ भी हो रहा है वो संभिधान के अंसारी हो रहा है संभिधान से ही जोड़ा हुआ है तो उसके ब्यवहारिक पच्च को हमें देखते रहना समझते रहना है यही हमारा पॉल्टी है कि लियर है कि लियर है कि अब देखें यहां पर कंक्लूड करते हैं अगर मैंने आपको जो इस्टार्टिंग में बताया कि बरतमान समय में भिया असी से लेकर 90% जो कोस्टन है हना वो जो आते हैं वो समिधान के ब्यवहारिक पच और समझ से आते हैं इसका मतलब है अब मैं यहां पर कंक्लूड कर रहा हूं कि जो 80 से 90% प्रशन आते हैं कोस्टन आते हैं वो किस से आते हैं पॉल्टी ब्यवहारिक पच क्या हुआ पॉल्टी से आते हैं ठीक है पॉल्टी से आते हैं और इसी पॉल्टी को हम अपने देश में इंडियन डेमोक्रेसी के नाम से जानते हैं इसी को हम लोग इंडियन डेमोक्रेसी तो कोई आपसे कहे कि हमें इंडियन डेमोक्रेसी पर बात करना समझ जाएगा वह समिधान के ब् पछ इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम है तो आप समझ जाएगा सम्मिधान के वह ब्यवहारिक पछ अर्थत पॉल्टिक की वह बात करना चाहता है तो यही है हमारा पॉल्टि अब बताएगे समिधान समयधान और राजविवस्था क्या हम इन दो सब्दों का अर्थ समझ पाए और अब आपको पता चल गया कि आगे हमारी जो जर्णी है किस डियरेक्शन में चाहेगी क्या हम समझ पाए कि नहीं बताईए एक बार सब लोग बताईए अच्छा लग रहा है आपको क्या लगता है मजा आजाएगा जुगरोफी जैसा फील आएगा कि नहीं क्या लग रहा है जुगरोफी जैसा फील आजाएगा आगे चलके चाला तो आज इतना ही रखते हैं पहला दिन है आपका छोटी क्लास लेकिन क्लास कल भी होगी कल भी होगी और कल आपका जुगरोफी प्लिम्स ओरियंटेट जुगरोफी का एक मेराथन है प्लिम्स ओरियंटेट इंडियन जुगरोफी की क्लास कल होगी 11 बजे कल 11 बजे और यह जो क्लास है फाइब थर्टी पर कल होगी फाइब थर्टी पर इससे आगे की जर्नी को हम लोग करेंगे शेस्वन को अच्छे से से शेयर कीजेगा बच्चो बहुत मेहनस से हम अक्ला दिन भर आपके लिए नोट्स तयार करना बहुत सी चीजों को डिसकस करना कि हम लोग कैसे इस प्रोग्राम को कैसे इस पूरे प्रान को एक्जुक्यूट करें किस वे में आपको कॉंटेंट दिया जाए कौन सा टॉपिक कप पढ़ाया जाए बहुत हम लोगोंने मेहनत किय है आपसे हमने बोला था कि कॉंटेंट भले ही फ्री में हो लेकिन बहुत सांदार होगा उसी चीज को मैं करने का प्रयास कर रहा हूं अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आए तो प्लिस इसको अधिक से अधिक दोस्तों और मित्रों के साथ इसको सेयर कीचेगा ठीक है चलिए मिलते हैं नेक्ट क्लास में थैंक यू सो मुझा